चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि मेरे को अब क्या करना है। सपोज मेरे को इस फाइल को तीन अलग अलग लोगों को भेजना है, ए को भेजना है, बी को भेजना है और सी को भेजना है। ये ए टीम के दो मेंबर हैं, ये बी टीम के दो मेंबर हैं और ये सी टीम के दो तीन मेंबर हैं, राइट। मेरे को ये पूरी फाइल एज it is भेजनी है। सपोज मैं इसको अनप्रोटेक्ट कर देता हूं सबसे पहले, one two three okay, right. मैंने इसको अनप्रोटेक्ट कर दिया। मेरे को इस फाइल को उन लोगों को भेजना है और मेरे को उनको ये बोला कि जी आप एक काम करो, ए को बोला जी आप अपने एरिया में यहां पर डेटा डाल के मुझे भेजो, बी को मैंने बोला आप अपने एरिया में मुझे डेटा डाल के भेजो, सी को मैंने बोला आप अपने एरिया में डाटा, डेटा डाल के भेजो, राइट। तीनों को मैंने बोला अपने अपने एरिया में डेटा डाल के भेजो। बहुत बढ़िया बात है जी, मैंने तीनों को भेज दिया, राइट। मैंने इतने एरिया को अनलॉक कर दिया, अनलॉक बताया था ना, सेलेक्ट करके right click format cell, unlock कर दिया, लॉक हटा दिया मैंने, राइट। तो बहुत बढ़िया बात है जी, मैंने लॉक हटा दिया। लेकिन फ्रेंड्स प्रॉब्लम क्या हुई इससे, दिक्कत ये हुई, ये फाइल में पचास लोगों को हो सकता है, यहाँ इस केस में तीन लोग हैं, मैं ये फाइल पचास लोगों को भेजता हूं। पचास लोगों को जब मैं फाइल भेजता हूं तो ये लोग गलती क्या करते हैं, कोई लोग जानबूझ के कर देते हैं, कोई लोग गलती से कर देते हैं, राइट। इंटेंशनल और अनइंटेंशनल कोई भी मिस्टेक हो सकती है वो, राइट। ए जो है अपने एरिया में तो डेटा डालता ही है, बी में भी डाल देता है या सी में भी डाल देता है गलती से। जब इस तरह की मिस्टेक होती है तो फ्रेंड्स जब मेरे पास फाइल कंप्लीट होके वापस आती है काम होने के बाद और मेरे को इन फाइल को कंपाइल करना होता है, एक में कंसोलिडेट फाइल बनानी होती है, एक सिंगल फाइल बनानी होती है, तो सबसे पहला मेरा काम बढ़ गया कि मैं डेटा को चेक करता हूं बैठ के कि भाई सबने करेक्ट जगह पे एंट्री की है, क्या ए ने अपने ही एरिया में एंट्री की है, कहीं और तो नहीं करके भेज दी, राइट। ये बड़ी दिक्कत हो जाती है मेरे को। तो फ्रेंड्स यहां पर मैं क्या कर सकता हूं, यहां पर मैं range specific, people specific, specific peoples को स्पेसिफिक सेल्स पे एक्सेस दे सकता हूं, राइट। मैं चाहता हूं ए यहां पर एंट्री कर पाए, ए यहीं पर एंट्री कर पाएगा, कहीं और नहीं कर पाएगा। मैं चाहता हूं बी यहां पर एंट्री कर पाए, बी यहीं पर एंट्री करेगा, कहीं और नहीं कर पाएगा, राइट। तो जिसको मैं जहां के राइट दूंगा वो वहीं की एंट्री कर पाएगा और कहीं एंट्री नहीं कर पाएगा, राइट। कैसे करना है समझते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले आपको क्या करना है, जिस शीट में आपको ये प्रोटेक्शन लगाना है, right, range specific, people specific आपको प्रोटेक्शन लगाना है, सबसे पहले आपकी जो बाय डिफॉल्ट सेटिंग होती है सेल्स की, जो आपने भी चेंज कर दिया, आपने कहीं से लॉक हटाया, कहीं से आपने, अ, कहीं से आपने लॉक हटा दिया, कहीं से आपने, अ, बेसिकली उसको हिडन हटा दिया, राइट। तो वो सब मेरे को चेंज करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूं, पूरी शीट को सिलेक्ट कर लेता हूं। पूरी शीट को मैंने सिलेक्ट किया, right click, format cell, right. Format cell अभी आप देखेंगे दो इस तरह के, यहां पर नहीं टिक आ रहा है नहीं अनटिक आ रहा है, इस तरह के बटन बने हुए आ गए। इसका मतलब ये है कुछ सेल लॉक्ड है, कुछ सेल अनलॉक्ड है। हिडन में ऐसा आ रहा है, इसका मतलब कुछ सेल हिडन है, कुछ सेल हिडन नहीं है। तो मैं क्या करूंगा फ्रेंड्स, बाय डिफॉल्ट सेटिंग क्या है, लॉक्ड, मैं यहां पर क्लिक कर देता हूं। बाय डिफॉल्ट सेटिंग इसकी क्या थी, हिडन अनचेक था, स्टार्टिंग में मैंने दिखाया था हिडन अनचेक था, राइट। इस राइट जो मैंने स्टार्ट किया था प्रोटेक्शन को, तो मैंने आप लोगों को बताया था ये, ओके।
राइट फ्रेंड्स, तो बाय डिफॉल्ट मेरी सेटिंग वापस आ जाती है। पहले मेरे को बाय डिफॉल्ट सेटिंग चाहिए। अब मेरे को फ्रेंड्स क्या करना है, मेरे को अलाउ एडिट रेंजेस में जाना है, राइट। रिव्यू के अंदर allow edit ranges, allow edit ranges पे क्लिक किया, एक ब्लैंक आपके सामने शीट ओपन, एक ब्लैंक आपके सामने विंडो ओपन हो जाती है। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है, रेंज का नाम देना है, किसके लिए आप रेंज बना रहे हो, कुछ भी ऐसा नाम जिससे आप रिलेट कर पाओ। मैं रेंज किसके लिए बना रहा हूं, ए के लिए, टीम ए, तो मैं यहां पर लिख देता हूं team A, team A, right. किस, किस रेंज पे एक्सेस देना है वो मुझे यहां बताना है। तो पुरानी जो रेंज है वो मेरे को डिलीट करना है, हटाना है, और मेरे को अपनी ये रेंज सेलेक्ट करनी है कि इतने एरिया में A one, A four to E five, A four to E five में वो एंट्री कर पाए, राइट। आ गया जी। इस रेंज का पासवर्ड वन टू थ्री, ठीक है जी, okay, one two three, re enter password, okay, आ गया। टीम ए के लिए रेंज क्रिएट हो गई। मेरे को एक बी के लिए भी बनानी है, न्यू टीम बी। आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम लिख सकते हैं, राइट, जिससे आप रिलेट कर पाए। नेम में कोई स्पेस नहीं चाहिए, राइट, नेम में कोई स्पेस नहीं देना है। मैं बी के लिए रेंज सेलेक्ट करूंगा, ये रेंज है, राइट। पासवर्ड ए के लिए मैंने वन टू थ्री दिया था, डिफरेंट पासवर्ड रखना है सबके लिए। ए के लिए one two three, right, B के लिए क्या रखना है, four five six, okay, four five six, okay, right friends, B के लिए हो गई। एक और बनाएंगे टीम सी के लिए, टीम सी, रेंज क्या है इसकी, रेंज है ये वाली, राइट, यहां से यहां तक, B eight to E ten. Password क्या है, one two three four five six हम लोग यूज कर चुके हैं, seven eight nine, okay, seven eight nine, right, okay. मेरी रेंज सेट हो चुकी है फ्रेंड्स। बाद में मेरे को किसी रेंज को डिलीट करना है, मैं डिलीट भी कर सकता हूं यहां पर आके, राइट। और मेरे को अगर किसी को मॉडिफाई करना है, मैं दोबारा इस पर क्लिक करके मॉडिफाई करके उस रेंज को, पासवर्ड को चेंज करना है, मैं कर सकता हूं, राइट। तो ये फ्रेंड्स मेरी रेंज सारी बन चुकी है, मेरे को अप्लाई करना है और ओके करना है, अप्लाई एंड ओके। अभी फ्रेंड्स मुझे क्या करना है, मेरा काम हो चुका है, मेरे को प्रोटेक्ट शीट करना है। अब प्रोटेक्ट शीट, प्रोटेक्ट शीट तो मुझे करना ही पड़ेगा, मैंने आप लोगों को बताया था, राइट। जो मेरा इस, जब मैंने इसको स्टार्ट किया था बीच में मैंने आप लोगों को बताया था कि प्रोटेक्ट शीट तो आपको करना ही है। प्रोटेक्ट शीट पे आपने क्लिक किया, right, one two three, okay, one two three, okay, right friends. अब ये फाइल आपने तीनों लोगों को भेज दी, ए को, बी को, सी को, सेम फाइल। पासवर्ड जो है, अगर आप बहुत सारे लोगों के पासवर्ड क्रिएट कर रहे हैं तो आपको पासवर्ड के लिए उनके नाम के साथ, उनकी टीम के नेम के साथ एक फाइल क्रिएट करनी चाहिए, सो that आप उसको भूलो ना। आप सबको ये फाइल भेज दोगे, कॉमन फाइल, और पासवर्ड सबके आपको अलग-अलग भेजने हैं। आपने सबको अलग-अलग पासवर्ड भेज दिए, ठीक है जी। अब आप क्या करोगे, ए अपने पासवर्ड से एंट्री करने की कोशिश करेगा। कैसे करेगा, जैसे ए ने फाइल खोली और यहां पर वो एंट्री करने की कोशिश कर रहा है वीक वन में, उसने डाला वन थाउजेंड, वन थाउज़ेंड लिखना है, लेकिन जैसे ही उसने लिखने की कोशिश की उसने पासवर्ड पूछ लिया, इस cell you are trying to change is password protected. भैया पासवर्ड चाहिए यहाँ पे, तो उसने पासवर्ड उसको एक को अपना पता था, उसने डाला वन टू थ्री, ओके। अब रेंज ओपन हो गई है, अब मैं यहाँ पर जो लिखना चाहूँगा वो मैं लिख सकता हूँ, इतने एरिया में मैं लिख सकता हूँ। बट ए ने जब ट्राई किया बी में लिखने का, बी में कुछ लिखने का ट्राई किया, उसने अब फिर दोबारा पासवर्ड पूछ लिया कि भाई इस रेंज का पासवर्ड बताओ, क्योंकि ये एक डिफरेंट रेंज है, ये एक डिफरेंट रेंज है, राइट। तो यहाँ का पासवर्ड क्या है, फोर फाइव सिक्स, पता होगा तो डालेगा, नहीं पता होगा तो नहीं डालेगा। सपोज ये फाइल बी के पास पहुँची है, बी ने भी फाइल को ओपन किया और उसने यहाँ से इसने खोलने की कोशिश की, उसने पासवर्ड पूछ लिया, उसने पासवर्ड डाला फोर फाइव सिक्स, ओके। अब बी की रेंज ओपन हो चुकी है, वो जो यहाँ नंबर डालना चाहेगा, राइट, वो यहाँ पर वो सारे नंबर डाल सकता है, राइट। लेकिन वो सी में अगर एंट्री करने की कोशिश कर रहा है तो उसने फिर पासवर्ड पूछ लिया, भाई सी का पासवर्ड बताओ इस रेंज का, क्योंकि इसके लिए डिफरेंट पासवर्ड है। तो पासवर्ड इसका क्या है, one two three for A, four five six for B, seven eight nine for C, seven eight nine, okay. अब वो यहाँ पर अगर एंट्री करना चाहेगा तो वो यहाँ पर एंट्री कर सकता है, राइट। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप लोग रेंज में पासवर्ड डाल सकते हैं, रेंज स्पेसिफिक पासवर्ड डाल सकते हैं। तो आपको बाद में जब आपके पास ये फाइल सारी वापस आएँगी तो आपको ये टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी कि ए ने अपने ही एरिया में एंट्री की है, कहीं दूसरे में तो नहीं कर दी। आपको पता है आपने इतनी स्ट्रांग फाइल बनाई है कि कोई किसी के एरिया में एंट्री नहीं कर सकता, जहाँ मैं चाहता हूँ वहीं एंट्री होगी, राइट फ्रेंड्स।
ତୋର ସଇଲା? ଗୋଟାଏ କରିକି ବସିକି ଏଟା ହଉଛି ଫାଇଲ ଓପନ ଅର ମଡିଫାଏ। ଫାଇଲକୁ ଯେତେବେଳେ ଓପନ କରିବା ସେଟା କେମିତି ମଡିଫାଏ ହବ।
फ्रेंड्स अब बात करते हैं फ़ाइल प्रोटेक्शन की, राइट। अभी हम लोगों ने देखा लास्ट सेशन में हम लोगों ने देखा डेटा प्रोटेक्शन के बारे में कि फ़ाइल ओपन हो सकती है बट डेटा आपका प्रोटेक्टेड है। बट अभी हम लोग देखेंगे फ़ाइल को प्रोटेक्ट करना है, फ़ाइल जो ऑथराइज्ड पीपल हैं वही उसको ओपन कर पाए, राइट। ओपन पे मुझे प्रोटेक्शन लगाना है, राइट। तो डिफरेंट टाइप के प्रोटेक्शन मैं ओपन पे लगा सकता हूँ, लाइक फ़ाइल ओपन ही ना हो विदाउट पासवर्ड, या फ़ाइल ओपन तो हो जाए बट उसे कोई मॉडिफाई ना कर पाए, राइट, विदाउट पासवर्ड। तो इस तरह के मैं प्रोटेक्शन उसके ऊपर लगा सकता हूँ, राइट। तो फ्रेंड्स फ़ाइल को प्रोटेक्ट करना है ओपन होने से, कैसे करना है मुझे फ्रेंड्स फ़ाइल को सेव एज करना है। कोई भी फ़ाइल है मेरे सामने, लाइक एक फ़ाइल खुली हुई है, इस पर हमने प्रोटेक्शन का काम किया था सारा, उस फ़ाइल को मुझे सेव करना है, राइट। कैसे करना है, मुझे फ़ाइल में जाके सेव एज करना है, या तो मैं सेव एज करूँगा, राइट। सेव एज आप सभी को पता होगा, सेव एज हम लोग फ़ाइल को करते हैं, या हम लोग शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं F twelve, F twelve, F twelve मेरी शॉर्टकट की है, राइट। जैसे मैं शॉर्टकट की प्रेस करता हूं फ्रेंड्स, ये मेरे को लोकेशन दिखाता है फाइल सेव करने के लिए। जहां भी आपको सेव करना है आप अपनी लोकेशन चूज कर सकते हैं, बट जो आपको काम करना है मेन वो ये है कि आपको यहाँ टूल में जाना है, राइट। ये जो विंडो ओपन हुई है ना, इसमें आपको टूल में जाना है और टूल में जाके आपको जनरल ऑप्शंस पे क्लिक करना है।
जनरल ऑप्शंस में मैंने जैसे क्लिक किया, आप ये देखिए ये आपसे पूछ रहा है password to open, password to modify, right. अगर आप चाहते हैं कि फाइल ओपन ही ना हो तो आप ओपन पे पासवर्ड लगा सकते हैं, मॉडिफाई ना हो मॉडिफाई पे पासवर्ड लगा सकते हैं। आप चाहते हैं फाइल खोले बट वो रीड ओनली खोले तो आप रीड ओनली पे टिक कर सकते हैं, राइट। तो ये सारे ऑप्शंस फ्रेंड्स आपके पास अवेलेबल है, आप इसको प्लीज ट्राई कीजिएगा खुद से एक बार, राइट। पासवर्ड फाइल ओपन करने के लिए ये जो भी फाइल जिसके पास भी पासवर्ड टू ओपन होगा, राइट, वही इस फाइल को ओपन कर पाएगा। पासवर्ड टू मॉडिफाई, जिसके पास ये पासवर्ड होगा वही इस फाइल को मॉडिफाई कर पाएगा। रीड ओनली अगर आपने किया हुआ है, राइट, तो रीड ओनली फाइल जब खुलेगी वो रीड ओनली मोड में खुलेगी, राइट, रीड ओनली मोड में खुलेगी। आपको पासवर्ड देना है और ओके करना है, राइट। फाइल आपकी डिजायर्ड लोकेशन पे सेव हो जाएगी एंड then that file आप किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं, राइट फ्रेंड्स।
ଏଇଟା ହଉଛି ମର୍ଜ ମଲ୍ଟିପଲ ଫାଇଲ, ମାନେ ଅଲଗା ଅଲଗା ସବୁ ଫାଇଲ ରହିବ, ତାକୁ ଆମେ ଏକାଠି କରିବା, ମର୍ଜ ମଲ୍ଟିପଲ ଫାଇଲ।
फ्रेंड्स, इस सेक्शन में हम लोग देखेंगे मल्टीपल फाइल्स, राइट। मैंने मल्टीपल मेरी फाइल्स हैं जो मैंने डिफरेंट डिफरेंट लोगों को भेजी हुई हैं और उस पर मेरे पास काम होके आता है और उसको मेरे को मर्ज कैसे करना है, राइट। जो मैं फाइल भेजता हूँ उस पर प्रोटेक्शन कैसे लगाना है, उसकी सारी हम बातें प्रोटेक्शन वाले सेशन में ऑलरेडी कर चुके हैं। तो मैं सेम फाइल यूज कर रहा हूँ जो प्रोटेक्शन वाले में मैंने यूज किया था। यहाँ पर मैं रेंजेस पे पासवर्ड ऑलरेडी लगा चुका हूँ जो मैं प्रोटेक्शन वाले सेक्शन में बता चुका हूँ। तो अगर मैं अलाउ एडिट रेंजेस में जाऊंगा तो आप देखेंगे team A, team B, team C, तीनों पे ऑलरेडी प्रोटेक्शन लगा हुआ है। मैंने शीट को अनप्रोटेक्ट करके केवल जो डेटा डाला था लास्ट सेक्शन में, लास्ट वीडियो में, वो मैंने यहां से डिलीट कर दिया है, राइट, डेटा डिलीट कर दिया है। अब फ्रेंड्स मेरी रिक्वायरमेंट क्या है वो समझते हैं।
मेरे को इस फ़ाइल को भेजना है team A, team B, team C को, वो भेजूँगा, वो लोग इसके अंदर डेटा डालेंगे और मेरे पास भेजेंगे, राइट। मल्टीपल लोग ऐसे मेरे को फ़ाइल भेजेंगे, फ़ाइल भेजूँगा और वो मेरे को फ़ाइल वापस भेजेंगे काम करके। फ़ाइल मेरे पास आएगी, मेरे को सिंगल क्लिक में, सिंगल क्लिक में सारी फाइल्स को एक सिंगल फ़ाइल में मर्ज करना है, सारी फाइल्स को सिंगल फ़ाइल में मर्ज करना है एक सिंगल क्लिक में। उसके लिए मुझे क्या यूज करना है, मुझे एक मर्ज का इसके अंदर फ़ाइल को मर्ज करने का एक ऑप्शन यूज करना है, राइट। तो फ्रेंड्स प्रोसेस कैसे स्टार्ट होगा, ब्लैंक फ़ाइल, आपकी फ़ाइल रेडी है, बिल्कुल फ़ाइल रेडी है, आपने वहाँ पे अलाउ ऑडिट रेंजेस करके सारी अपनी रेंज वगैरह जो प्रोसेस पासवर्ड जो आपको देना था आप सब दे चुके, राइट। उसके बाद आपको क्या करना है, फाइनली जब आप अपनी फ़ाइल पे सारे प्रोटेक्शन सारा काम बिल्कुल कर चुके हो, राइट, सब कुछ फ़ाइल आपकी रेडी है भेजने के लिए, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको क्या करना पड़ेगा, फ़ाइल को यहाँ पर आपको शेयर करना पड़ेगा, राइट। फ़ाइल को आपको शेयर करना पड़ेगा, तो आपका यहाँ पर एक रिव्यू के अंदर एक ऑप्शन आएगा share workbook, share workbook legacy. Friends अलग अलग नाम से आपको ये ऑप्शन मिल सकता है, राइट। ये ऑप्शन आपको यूज करना है, ये ऑप्शन शेयर वर्कबुक लेगेसी आपको यूज करना है। बट फ्रेंड्स इस ऑप्शन को यूज करने से पहले एक फंक्शन है मर्ज फाइल करने का, वो आपको अपनी फाइल में एक्टिव करना पड़ेगा, वो ऑप्शन एक्टिव करना पड़ेगा। और उसको एक्टिव करने के लिए मैंने यहां पर एक टैब दिया हुआ है जिसके अंदर मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है कि उस एग्जैक्टली आपको उसको कैसे एक्टिव करना है, राइट, कैसे एक्टिव करना है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, फाइल में जाना है, राइट। आप फाइल में जाते हैं ना, मैं करके दिखाऊँगा आपको अभी। फाइल में जाना है, फाइल में जाने के बाद आपको क्विक एक्सेस टूल बार में क्लिक करना है। क्विक एक्सेस टूल बार में फ्रेंड्स यहां पर आपको, राइट, यहां पर आपको ऑल कमांड सेलेक्ट करना है। ऑल कमांड जब आप सेलेक्ट करेंगे तो आप स्क्रॉल करके नीचे आएँगे, आपके पास एक ऑप्शन आएगा कंपेयर एंड मर्ज वर्कबुक्स, वो आपको क्लिक करना है, ऐड करना है और ओके करना है, राइट। ये सिंपल प्रोसेस है जो मैंने इसमें लिख दिया है। फाइल, ये ऊपर लिखा भी है, फाइल, ऑप्शंस, ऑप्शंस में जाने के बाद quick access tool bar, all commands, जो ऑल कमांड्स मैंने सिलेक्ट किया, कंपेयर एंड मर्ज मेरे को ढूंढ के सिलेक्ट करना है एंड then मेरे को ऐड करना है और ओके करना है, राइट। करके देखते हैं, मेरे केस में ऑलरेडी वो एक्टिवेटेड है, आपको दिखा देता हूं मैं, राइट। मैं फाइल में गया, फाइल में जाने के बाद फ्रेंड्स मैंने क्या किया, फाइल में जाने के बाद मेरे को ऑप्शंस में जाना है, राइट। फाइल्स में जाने के बाद ऑप्शंस में जाना है, ऑप्शंस में जाने के बाद मेरे को क्या करना है, quick access tool bar, quick access tool bar मैंने इसमें क्लिक किया। यहां पर जो पॉपुलर कमांड दिखा रहा है इसकी जगह मुझे क्या करना है, ऑल कमांड्स, ऑल कमांड्स मेरे को यहां से करना है, राइट। ऑल कमांड्स करना है। उसके बाद मेरे को क्या करना है, कंपेयर एंड मर्ज वर्कबुक्स, इस लिस्ट में कंपेयर एंड मर्ज वर्कबुक ये मेरे को सर्च करना है। तो अल्फाबेटिकली है ये, मैं सीधा सी में आ जाऊंगा, right, compare and merge workbook.
Right friends, compare and merge workbook, right. मेरे में आप देखेंगे राइट हैंड साइड पे ये ऑलरेडी एडेड है, मेरे में पहले से एडेड है। आप क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और ऐड पे क्लिक करेंगे। ऐड पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको ओके पे क्लिक करना है यहां पर नीचे। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स होगा क्या, आप ये जैसे बटन देख रहे हैं ना गोल, ये बटन आपको यहां ऊपर यहां दिखना शुरू हो जाएगा। मेरी स्क्रीन पे आपको लाइट कलर का नजर आ रहा है क्योंकि अभी ये डिसेबल्ड है, अभी ये डिसेबल्ड है, मैं इसको इनेबल करूंगा, लेकिन पहले आपको ये एक्टिव करना है, आपको अपनी एक्सेल के अंदर इसको लेके आना है। इनिशियली आपके एक्सेल में ये गोल बटन नजर नहीं आएगा, जब आप ये प्रोसेस फॉलो करेंगे जो कि मैंने इसमें ऑलरेडी दिया हुआ है, तो आपको ये गोल बटन यहां नजर आना शुरू हो जाएगा, राइट। तो आप ये बटन ले आए, आपने अपनी फाइल रेडी कर दी। ये जो बटन लाने वाला काम, काम है ये आपको वन टाइम करना है एक्सेल के अंदर, बार बार नहीं करना है, राइट। उसके बाद आप प्रोटेक्शन आपने अपना लगाया, आपने अपनी फाइल रेडी कर दी। नाउ ये फाइल रेडी है सब लोगों को भेजने के लिए, राइट फ्रेंड्स। जब बिल्कुल रेडी है आपको भेजने के लिए, तो जो लास्ट काम आपको करना है, जो लास्ट काम करना है वो आपको करना है share workbook legacy, share workbook legacy, right friends. Share workbook legacy आप कर सकते हैं, या दूसरा ऑप्शन यहां पर protect and share workbook legacy, आप दोनों में से जो भी यूज करना चाहे कर सकते हैं। फर्क बता देता हूं, मैं यूज करूंगा यहां पर share workbook legacy. Protect and share workbook legacy में क्या होगा, शेयर वर्कबुक लेगेसी में क्या होता है, जब मैं फाइल को किसी को भेजता हूं और कोई जानबूझ के गड़बड़ करना चाहता है, वो अनशेयर करके, अनशेयर करके, राइट, होगा क्या फ्रेंड्स, लोगों के पास फाइल जाएगी, ये फाइल वापस आएगी। जब ये शेयर वर्कबुक लेगेसी पे मैं क्लिक कर देता हूं तो एक्सेल जो है पूरा ट्रैक मेंटेन करेगा कि जिसको आपने भेजी है वो उसने कहां कहां क्या क्या चेंजेस किए हैं, राइट। तभी तो ये फाइल जब आपके पास वापस आएगी तो सिंगल बटन क्लिक से वो उठा लेगा कि कहां कहां चेंजेस हुए हैं, और वो आपकी एक जगह सारा कंपाइल हो जाएगा डेटा। लेकिन किसी ने फाइल को ओपन किया, सपोज ए ने, बी ने, सी ने, किसी ने भी अपनी फाइल को ओपन किया और उसको अनशेयर कर दिया, ये बटन देख रहे हैं ना ग्रे आउट, ये जैसे ही मैं शेयर करूंगा ये एक्टिव हो जाएगा। किसी ने अनशेयर कर दिया उसको, अब किसी ने उसको अनशेयर कर दिया, उससे होगा क्या, वो ट्रैक मेंटेन होना चाहिए था, वो ट्रैक मेंटेन नहीं होगा, और आप उसको कंपाइल करने की कोशिश करेंगे वो फाइल कंपाइल ही नहीं होगी, उसका डेटा आपकी फाइल में आएगा ही नहीं, राइट। तो उससे बचने का तरीका क्या है, मेरे को protect and share workbook legacy करना है। यहां पर वो पासवर्ड के साथ करता है, right, share, sharing with track change, right, और यहां पर वो पासवर्ड आपको देना है। तो ये ऑप्शन फ्रेंड्स आपके यहां अलग-अलग एक्सेल वर्जन में अलग-अलग तरह से दिख सकते हैं, उसमें हमें टेंशन नहीं लेना है, मेरे को केवल इस ऑप्शन को यूज करना है, सिलेक्ट करना है, अलग-अलग नाम से दिख सकता है आपको, राइट। तो मैं यूज करूंगा शेयर वर्कबुक लेगेसी। अगर आपको यह भी प्रोटेक्ट करना है कि कोई उसको छेड़, छेड़ ना पाए तो आप उसको protect and share workbook legacy click करेंगे, राइट। और फ्रेंड्स यहां पर एक बात और बताता हूं, protect and share workbook legacy अगर आपने अपने सिस्टम पे किया है तो आपके सिस्टम पे तो ये अनशेयर करने का ऑप्शन देगा, बट जब दूसरे के सिस्टम पे जाएगी, डिफरेंट सिस्टम पे जाएगी, तो वहां पर ये उसको करने नहीं देगा। तो आपको इसको चेक करने के लिए, इसको टेस्ट करने के लिए इस फाइल को दूसरे सिस्टम पे भेजना ही पड़ेगा। इसीलिए मैं इसको यूज नहीं कर रहा हूं अभी, राइट। इसीलिए मैं इसको यूज नहीं कर रहा हूं क्योंकि इसको दिखाने के लिए मेरे को दूसरी शीट पे, दूसरे कंप्यूटर पे, इसको दूसरे सिस्टम पे इसको भेजना पड़ेगा, तब चेक करना पड़ेगा। हाँ, ये दूसरे सिस्टम पे जाके अनशेयर नहीं हो पाएगा, दूसरे सिस्टम पे जाके अनशेयर नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैंने इसको प्रोटेक्ट किया है तो मैं अनशेयर कर सकता हूं, राइट। तो मैं यूज करूंगा share workbook legacy, right friends. तो लास्ट काम मेरे को करना है वो करना है शेयर वर्कबुक लेगेसी। उससे पहले मेरा सारा काम हो जाना चाहिए, राइट। तो फ्रेंड्स मेरे को यहां पर मैंने रेंजेस पे पासवर्ड लगाए हैं, वो मेरे को प्रोटेक्ट रखना है, तो पहले मेरे को प्रोटेक्ट शीट करना पड़ेगा एक बार। प्रोटेक्ट शीट तो करना ही करना है, one two three okay, one two three okay, ठीक है जी। मैंने फाइल को, अपनी शीट को प्रोटेक्ट कर दिया। अब मेरे को क्या करना है फ्रेंड्स, लास्ट काम जो मुझे करना है शेयर वर्कबुक लेगेसी। इस पे क्लिक किया, जो मैसेज आ रहा है उस पर ओके किया और मैंने इसको ओके कर दिया, राइट। ये मेरे को मैसेज पॉपअप होगा, this action will now save the workbook, do you want to continue. केवल मेरी फाइल को सेव करेगा ये, राइट। तो मुझे इसको ओके करना है। अब आप देखेंगे अनशेयर वर्कबुक का ऑप्शन ओपन हो गया है, अनशेयर वर्कबुक का ऑप्शन ओपन हो गया है। मुझे अनशेयर नहीं करना है, राइट। मैंने कंट्रोल एस किया, सेव किया इसको। अब फ्रेंड्स मैं क्या करूंगा, इस फाइल को बंद कर दूंगा, राइट। इस फाइल को मैं बंद कर दूंगा। मैंने इस फाइल को बंद कर दिया। डेस्कटॉप पर फ्रेंड्स मैंने इस फाइल को सेव किया हुआ है। डेस्कटॉप पे प्रोटेक्शन करके मैंने एक फोल्डर बनाया है अपने, और मैंने वहां पर इस फाइल को सेव कर लिया है, राइट। इस पे मैं सारा काम कर चुका हूं। अभी मुझे क्या करना है फ्रेंड्स, यहां से इसको कॉपी करना है और मैं इसकी तीन कॉपी क्रिएट कर लूंगा, राइट। मैंने तीन कॉपी क्रिएट कर ली। जरूरी नहीं है आपको कॉपी क्रिएट करना, आप चाहे तो यही फाइल एज it is भेज सकते हैं सबको, लेकिन मैं चाहता हूं कि सबको उनके पासवर्ड लिख लिख के उनके, उनसे रिलेटेड फाइल नाम के साथ भेजी जाए, तो मैं नाम भी लिख सकता हूं। जैसे मैंने ये किया टीम ए, राइट, एक फाइल पे मैंने लिखा टीम बी, थर्ड फाइल पे मैंने लिखा टीम सी। मैंने तीनों फाइल पे नाम लिखा और मैंने तीनों को भेज दिया। अब सपोज ए के पास एक ही फाइल पहुंची, ए ने अपनी फाइल को ओपन किया, ए ने अपनी फाइल को ओपन किया और फाइल जो उसके पास ओपन होती है, राइट, तो यहां पर वो फाइल को क्या करेगा, डिटेल डालेगा अपनी। ए अपनी यहां डिटेल डालेगा। जैसी वो डिटेल डालता है उससे पासवर्ड पूछ लिया जाएगा, जी पासवर्ड बताओ। ए का पासवर्ड क्या है, आपने अलग से उसको बताया होगा, one two three, right, okay, right, password डाला। अब ए अपना डेटा डाल के भेजेगा। सपोज ए का डेटा सब जगह कॉमन है, राइट। ए अगर बी में कुछ एंट्री करने की कोशिश कर रहा है, अलाउड नहीं है, उसको पासवर्ड चाहिए, तो मेरा डेटा सेफ है, राइट, मेरी फाइल पूरी सेफ है, राइट फ्रेंड्स। ए ने अपना काम कंप्लीट कर दिया है, फाइल को मैंने बंद कर दिया है। अब बी अपना डेटा डालेगा, बी की फाइल ओपन हो गई, बी अपने यहां डेटा डालेगा। जैसे वो डेटा डालने की कोशिश करेगा उससे पासवर्ड पूछा जाएगा, पासवर्ड है फोर फाइव सिक्स, उसने पासवर्ड डाला और बी ने फिर अपने डेटा की एंट्री कर दी, राइट। बी ने अपने डेटा की एंट्री कर दी, सारा डेटा बी डाल चुका है, कहीं और डालेगा तो उससे पासवर्ड पूछा जाएगा, वो अलाउड नहीं है, राइट। मैंने फाइल को डाला और फाइल को बंद कर दिया।
बी की फ़ाइल क्लोज है then सी सी की फ़ाइल ओपन हो जाती है सी अपने यहाँ डेटा डालेगा पासवर्ड पूछा सेवन एट नाइन पासवर्ड डाला रेंज ओपन हो चुकी है। अब मेरे को यहाँ पर डेटा डालना है सपोज़ ये थ्री थाउज़ेंड है सब जगह। टाइम बचाने के लिए मैं सेम नंबर लिख रहा हूँ राइट मैंने सेव किया सी ने और इसको बंद कर दिया। सी ने भी अपनी फ़ाइल को बंद कर दिया। इन तीनों ने फ़ाइल को उठा के मुझे अपनी काम करके भेज दिया वापस। मैंने क्या किया फ्रेंड्स एक लोकेशन पे पर्टिकुलर लोकेशन पे, ज़रूरी नहीं है जिस जगह ये फ़ाइल सेव है वहीं, मैंने एक पर्टिकुलर लोकेशन पे इन तीनों फाइल्स को सेव कर दिया है राइट मैंने अभी यहीं पर सेव कर रखा है। अब मैं क्या करूँगा, अपनी जो मेरी मेन फ़ाइल थी जिसमें मैंने काम किया था, ओरिजिनल मेरी फ़ाइल जो है, मैं उसको ओपन करूँगा। मेरी ओरिजिनल फ़ाइल ओपन हो जाती है राइट फ्रेंड्स। अब मुझे क्या करना है, अगर आप देखोगे यहाँ पर यह बटन एक्टिव हो गया है। ये बटन पता है किस टाइम एक्टिव हुआ होगा? इस वीडियो को थोड़ा सा पीछे जाके देखिएगा। जब मैंने रिव्यू के अंदर रिव्यू के अंदर शेयर वर्कबुक किया था, ये तभी ये बटन एक्टिव हो गया था। जैसे ही शेयर किया ये बटन एक्टिव हो गया था। इसीलिए मैं कह रहा था अनशेयर करेंगे ये बटन डीएक्टिव हो जाएगा। अब फ्रेंड्स मेरे पास तीनों से फ़ाइल आ चुकी है। मेरे को सिंपली क्या करना है, मेरे को सिंपली इस बटन पे क्लिक करना है। ये मैंने बटन पे फ्रेंड्स क्लिक किया, ये मेरे से पूछ रहा है कि जी लोकेशन बताओ जहाँ पर आपकी फ़ाइल सेव्ड है। मेरे को वो फ़ाइल बतानी है जो तीनों फ़ाइल मेरी सेव है, जहाँ पर मेरा डेटा है, तो मेरे को वो लोकेशन बतानी है, राइट। मैंने वो फ़ाइल को सिलेक्ट किया, अब मेरे को वो फ़ाइल सिलेक्ट करनी है। तो या तो मैं एक साथ कंट्रोल प्रेस करके मैं मल्टीपल फ़ाइल सेलेक्ट कर सकता हूँ, या मैं कहता हूँ अभी सब में डेटा नहीं आया, एक एक का लेके आना है मुझे। सपोज़ ए ने अभी मुझे फ़ाइल भेजी है, मैं ए का कंपाइल करना है, अपनी फ़ाइल में लेके आना है, तो मैं ए को सिलेक्ट करता हूँ और मैं ओके करता हूँ। सी फ्रेंड्स, ए का डेटा मेरा आ गया बिना कॉपी पेस्ट किए, बिना मेरे एफर्ट डाले। ए ने जहाँ जहाँ जो जो चेंजेस किए थे वो मेरे पास डेटा आ चुका है। अब मेरे पास सपोज़ बी और सी की फ़ाइल आ गई, मैं दोबारा इस बटन पे क्लिक करूँगा। अब मैं बी और सी को सिलेक्ट करूँगा, कंट्रोल प्रेस करके मैंने बी और सी दोनों को सिलेक्ट कर लिया और मैं ओके करता हूँ। फ्रेंड्स आप देखिए बी और सी का डेटा आ जाता है। मैं रिव्यू करता हूँ यहाँ पर और मुझे लगता है ए ने जो डेटा भेजा था उसमें कुछ मिस्टेक थी। मैंने ए को बताया जी आपके डेटा में कुछ मिस्टेक है, आप मेरे को दोबारा भेजो, डेटा को दोबारा भेजो। ए ने अपनी फ़ाइल में फिर क्या किया, फिर कुछ चेंज किया, राइट। अब ए की फ़ाइल दोबारा ओपन करते हैं। ए ने कहा अच्छा गलती से ही एंट्री हो गई थी, मेरे को यहाँ चेंज करना है, राइट। पहले पासवर्ड पूछ रहा है क्योंकि दोबारा ओपन किया मैंने फ़ाइल, तो जी पासवर्ड वन टू थ्री, ओके। अब यहाँ पर डेटा डालना है मुझे, कुछ चेंज करना है डेटा, राइट। फाइव थाउज़ेंड है, सबके लिए फाइव थाउज़ेंड है सपोज़, राइट। ए ने डेटा चेंज किया, मेरे को फ़ाइल दोबारा भेज दी, मैंने फ़ाइल को बंद किया, राइट। ए ने फ़ाइल को बंद किया और दोबारा मेरे को सेव करके भेज दिया। मैंने उसी लोकेशन पर एक ही दोबारा फ़ाइल सेव कर ली, जिस भी लोकेशन पे एक ही फ़ाइल दोबारा सेव कर ली, राइट। अब मेरे को क्या करना है, अपनी मेन फ़ाइल पे आना है, मर्ज फ़ाइल, जहाँ पे मैं ऑलरेडी मर्ज यूज़ कर रहा हूँ, राइट।
मैंने अपनी उस फ़ाइल को ओपन कर लिया। अभी यहाँ पर एक आपको पुराना डेटा दिख रहा है, लेकिन फ्रेंड्स सबसे बढ़िया बात इसकी यह है कि जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप दोबारा से ए को सिलेक्ट करेंगे, ये ट्रैक मेंटेन करता है, ये ट्रैक मेंटेन करता है। और यहाँ पर आप क्या करेंगे, ओके, आप देखिए 1000 की जगह ये 5000 कर देता है। तो जहाँ जहाँ ए ने दोबारा चेंज किया, इसने मेरे को दोबारा से दे दिया। तो फ्रेंड्स मर्ज करना फाइल्स को कितना आसान हो जाता है। आप डेटा को कंपाइल, आप ऐसे रोल में जहाँ पर आपको 50 लोगों को, 100 लोगों को डेटा भेजना होता है और आपको इकट्ठा उसको कंसोलिडेट करना होता है, कंपाइल करना होता है, वहाँ पे ये बड़ा आसान हो जाता है। जब फ्रेंड्स आप सारा अपना कर चुको, सारा काम इसमें कर चुको, राइट, तो आपको इसको अनशेयर कर देना है, क्योंकि जब तक ये शेयरिंग मोड में बहुत सारे फंक्शंस इस फाइल में काम ही नहीं करेंगे, प्रॉपरली काम नहीं कर पाएँगे, राइट। जब आपका सारा काम हो जाए, आपको लगा कि हाँ सारा डेटा आ चुका है, मुझे फर्दर काम करना है, देन मैं इस अनशेयर वर्कबुक पे क्लिक करूँगा और अनशेयर करने के बाद अब मैं इसमें जो भी काम करना है फ्रेंड्स मैं कर सकता हूँ, राइट। इस तरह से फ्रेंड्स हम लोग मल्टीपल फाइल्स को शेयर कर सकते हैं लोगों के साथ, उस फाइल को शेयर कर सकते हैं और उनसे डेटा एंट्री होने के बाद उसको कंपाइल कर सकते हैं।
ଏଇଟା ମଲ୍ଟିପୁଲ ଡାଟା ଗୁଡାକ ଆଣିକି କେମିତି ମର୍ଜ କରାହବ ଏଇଟା ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ଥିଲା ଏଇଟା ମୁଁ ପଠେଇଦେବି ଏଇଟା ଫଲୋ କରିବି କ୍ଲାସରେ।
ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା।